जिले की चिट्ठी में आज आप सुनिए नीमच जिले की चिट्ठी। आलेख दिनेश प्रजापति, वाचक राना शाहिद। नीमच जिले में भी इन दिनों रात और सुबह के वक्त ठंड पड़ने लगी है। रात का तापमान जहां 18 डिग्री के आसपास बना हुआ है, वहीं दिन में तेज धूप खिलने से गर्मी महसूस की जाती है। किसान भाई भी जिले में रबी फसलों की बौनी में लगे हुए हैं। नीमच नगर पालिका शहर के निकलने वाले गीले कचरे से खाद बनाने का कार्य दो साल से कर रही है। करीब 24 टन जैविक खाद बनाकर दो रुपए प्रति किलो के भाव बेची भी है। अब नगर पालिका किसान की देखरेख में ही जैविक खाद बनवाएगी ताकि उसकी गुणवत्ता ज्यादा रहे और अतिरिक्त कर्मचारी नहीं लगाना पड़े। यह पहला प्रयोग है जहां ट्रेचिंग ग्राउंड पर किसान अपनी देखरेख में जैविक खाद तैयार करवाकर उसे खरीदेंगे। इसके लिए नगर पालिका ने बाकायदा किसानों से करार भी किया है। विपणन संघ ने कारोबार को गति देने के लिए एग्री व्यापार मोबाइल ऐप तैयार कराया है। इसके जरिए किसान अपनी फसल को देश भर में कहीं भी ऐप की मदद से बेच सकेंगे। इसके बाद फसल देखकर कोई भी व्यापारी उसकी बोली लगा सकेगा। किसान को फसल की गुणवत्ता के हिसाब से भुगतान मिलेगा। इस तरह के प्रयोग से वह ठगी से बच जाएगा। विपणन संघ द्वारा लॉन्च एग्री व्यापार ऐप पर किसान अपनी गुणवत्ता उपज की जानकारी देकर उसकी सही कीमत प्राप्त कर सकता है। किसानों को ऐप के माध्यम से अपनी फसल बेचने के लिए पंजीयन मार्केटिंग सोसाइटियों के माध्यम से कराना होगा। पंजीयन के लिए किसानों को बैंक खाते की पासबुक, पावती या खसरे की नकल की फोटोकॉपी जमा करवाना होगी। इसके बाद किसान घर बैठे देश भर के व्यापारियों को उपज दिखाकर उसे बेच सकेंगे। नीमच नगर पालिका समेत जिले के 12 नगरीय निकायों के चुनाव को लेकर तैयारियां अब जोर पकड़ने लगी हैं। इसके तहत वार्ड आरक्षणों के लिए तारीखें तय हो गई हैं। जिले के निकायों में यह प्रक्रिया 11 से 13 दिसंबर तक चलेगी। कलेक्टर अजय गंगवार ने इसके आदेश जारी किए। इधर घोषणा के साथ ही स्थानीय स्तर पर वार्ड प्रत्याशी भी आरक्षण प्रक्रिया पूरी होने के साथ चुनावी मैदान में उतरने का मन बना रहे हैं। राजनीतिक दल Congress व भाजपा भी इसी आधार पर प्रत्याशियों का चयन करेगी। अगले दिनों में चुनावी माहौल जोर पकड़ेगा। जिला अस्पताल में जल्दी ही दवाओं और वैक्सीन के बेहतर तरीके से रखरखाव व्यवस्था हो जाएगी।
इसके लिए दोनों के अलग अलग नवीन स्टोर भवन निर्माण स्वीकृति के बाद वर्क ऑर्डर जारी हो गए हैं। अगले सप्ताह उनका काम भी शुरू हो जाएगा। 48 लाख की लागत से ड्रग स्टोर व 32 लाख की लागत से वैक्सीन स्टोर भवन का निर्माण सीएमएचओ ऑफिस के पास स्थित चिकित्सकों के पुराने आवास तोड़कर कराया जा रहा है। नीमच में पिछले दिनों जाजू कन्या कॉलेज में रेड क्रॉस इकाई एवं रेड रिबन क्लब द्वारा स्वास्थ्य परीक्षण शिविर एवं एड्स विषय पर व्याख्यान हुआ। इस दौरान लगभग 120 छात्राओं का स्वास्थ्य परीक्षण जिला चिकित्सालय की डॉक्टर तनु जैन एवं डॉक्टर पलक द्वारा किया गया। नीमच नगर पालिका शहर के चिन्हित क्षेत्रों को खुले में शौच मुक्त करने के लिए आठ सर्व सुविधायुक्त सुलभ शौचालय बनाएँगी, जहाँ दिव्यांग के लिए अलग से विशेष टॉयलेट की सुविधा होगी। टीवी और मोबाइल का शौक बच्चों के लिए घातक होता जा रहा है। जिले में 40 संकुल के तहत सरकारी स्कूलों में अध्ययनरत एक दशमलव पाँच आठ लाख बच्चों की जाँच में दो हजार दो सौ छप्पन की आँखें कमजोर मिली। इसमें से 1325 बच्चों को चिन्हित किया है, जिनको स्वास्थ्य विभाग के माध्यम से फ्री चश्मे दिए जाएँगे। शिक्षा विभाग द्वारा साल में दो बार स्कूलों में लगाए गए हेल्थ चेकअप कैंप की रिपोर्ट में यह खुलासा हुआ है। नगर पालिका नीमच द्वारा स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में बेहतर स्थान पाने व सफाई व्यवस्था के साथ ही जागरूकता लाने के लिए नवाचार किए जा रहे हैं। सुंदरता बढ़ाने और स्वच्छता का संदेश देने के लिए अब शहर की प्रमुख रोड के बीच बने डिवाइडर पर स्लोगन लिखवाए जा रहे हैं। गीला व सूखा कचरा अलग रखें, जिसे कचरा गाड़ी में ही डालें जैसे स्लोगन लिखे जा रहे हैं, जिससे जन जागृति बढ़ेगी। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।